नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीटाग्लिप्टिन और मेटफॉर्मिन के दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली इस्टामेट टैबलेट के बारे में डिस्कस करेंगे। सीटाग्लिप्टिन और मेटफॉर्मिन टैबलेट के कॉम्बिनेशन वाली टैबलेट को इस्टामेट, एल्सिटा एम और लुपिसिट एम आदि ब्रांड नेम से भी जाना जाता है। जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल किसी एक दवा से नियंत्रण में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली इस्टामेट टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इस्टामेट टैबलेट का उपयोग टाइप टू डायबिटीज में ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है। इस्टामेट टैबलेट शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कम करती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है और शरीर की नसें डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ति परी डायबिटिक स्टेज पर है। परी डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है। परी डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डायबिटीज की समस्या है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में इस्टामेट टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में इस्टामेट टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे जुकाम होना, खांसी होना, गले या फेफड़ों में इन्फेक्शन होना, दस्त होना, कब्ज होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, शरीर के जोड़ों व मांसपेशियों में दर्द होना, मुंह के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्द होना, पेट में दर्द होना और सिरदर्द होना आदि साइड इफेक्ट्स इस्टामेट टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा इस्टामेट टैबलेट को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। इस्टामेट टैबलेट की वजह से एलर्जिक रिएक्शन भी हो सकता है। यदि आपको इस्टामेट टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशेस या एकदम से बुखार होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण एलर्जिक रिएक्शन के हो सकते हैं और एलर्जिक रिएक्शन होने पर तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि इस्टामेट टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। इस्टामेट टैबलेट को खाना खाते समय बीच में लेना रिकमेंडेड होता है या इस्टामेट टैबलेट को खाना शुरू करने से तुरंत पहले लेना रिकमेंडेड होता है। इस्टामेट टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेवल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए आपको इस्टामेट टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि इस्टामेट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको इस्टामेट टैबलेट के साथ-साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता व तनाव से बचना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप वन डायबिटीज होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डायबिटिक कोमा होने पर और डायबिटिक कीटोसिस होने पर इस्टामेट टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा कम होने से बचने के लिए आपको इस्टामेट टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको इस्टामेट टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेड्यूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रण में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए इस्टामेट टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इस्टामेट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।